नमस्कार मेरे प्यारे Padhaku और स्वागत है आपका the Padhaku पर। मेरा नाम है बबीता अहीर और हम आज जीके के मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक अशोक के अभिलेखों में देखने वाले हैं अशोक के स्तंभ लेख। देखिए, अशोक के अभिलेखों में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है अशोक के स्तंभ लेख, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट अशोक के स्तंभ लेख। यहाँ से बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो अशोक के स्तंभ लेखों से ना तो एक भी प्रश्न बचेगा और ना ही गलत होगा। तो चलिए, सबसे ज़रूरी बात कि आज की वीडियो का हर पॉइंट तुम्हारे सिलेक्शन के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हर पॉइंट का मतलब होता है इस वीडियो में जितनी भी चीज़ें बताई जाएंगी और जितनी भी चीज़ें आप देखने वाले हैं सबकी सब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। याद करने की किसी चीज़ को टेंशन लेनी नहीं है, उसके लिए बस वीडियो को पूरा देखना है। वीडियो जैसे ही पूरा देखेंगे आप, सारी चीज़ें खुद ब खुद आपके दिमाग में फिट हो जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं जो हमने अब तक पढ़ा है। अशोक के अभिलेखों में सबसे पहले कहते हैं अभिलेख किसे कहते हैं, तो किसी कठोर सतह पर लिखे हुए लेखों को कहा क्या कहा जाता है? अभिलेख। जैसे किसी धातु, लकड़ी, पत्थर आदि पर कोई चीज़ लिखी जाएगी तो उसे हम क्या कहेंगे? अभिलेख कहेंगे। भारत में अभिलेख लेखन की परंपरा की शुरुआत किसने कराई थी? तो सम्राट अशोक ने कराई थी। यानी भारत में सबसे पहले अभिलेख किसने लिखवाए थे? तो सम्राट अशोक ने लिखवाए थे। डेरियस प्रथम से प्रभावित होकर इस अशोक ने भारत में अभिलेख परंपरा की शुरुआत की थी। डेरियस प्रथम ईरान का शासक है। उसके बाद अभिलेखों की खोज किसने की थी? तो टी पहनतेलर ने की थी। अभिलेखों को पढ़ा किसने है? तो जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा है। प्रश्न पूछा जाता है कि अशोक के अभिलेखों पर जो लिपि है उसको सबसे पहले किसने पढ़ा? तो जेम्स प्रिंसेप ने। ट्रिक बताई थी हमने कि जे प्रिंसिपल है भैया सब कुछ पढ़ देगा, ठीक है। तो जे प्रिंसिपल से जेम्स प्रिंसेप जो है जिसने अशोक के अभिलेखों को पढ़ा। आगे चलते हैं, अशोक के अभिलेखों पर भाषा कौन सी है? तो प्राकृत भाषा है, अर्धमागधी अपभ्रंश है। प्रश्न पूछा जाए पत्थर पर लिखी गई पहली भाषा कौन सी है जिसे हम पढ़ सकते हैं? वैसे तो सिंधु घाटी सभ्यता के टाइम पर भी पत्थर पर लिखी हुई मोहरें हैं, उन पर जो लिखी गई है भाषा वो पता नहीं, ठीक है। तो पहली भाषा कौन सी है? प्राकृत भाषा, ये प्रश्न पूछा गया है। लिपि कौन सी है? तो अशोक के जो अभिलेखों पर भारत में लिखी गई लिपि है वो ब्राह्मी लिपि है। संपूर्ण भारत में जितने भी अभिलेख प्राप्त हुए हैं ब्राह्मी लिपि में है। उसके बाद खरोष्टी लिपि पाकिस्तान में प्राप्त हुई है शहबाजगढ़ी और मानसेरा अभिलेख से। उसके बाद ग्रीक और अरेमाइक लिपि ये अफगानिस्तान से प्राप्त हुई है, लगमान और तक्षशिला, लगमान कांधार में है। उसके बाद एक प्रश्न और है कि द्विभाषी अभिलेख यानी दो भाषाओं में लिखा हुआ अशोक का अभिलेख कौन सा है? सारे कुना का अभिलेख है और कांधार में प्राप्त हुआ है। ग्रीक और अरेमाइक लिपियां इस पर लिखी हुई हैं। आगे चलते हैं, अशोक के अभिलेख कितने प्रकार के हैं? तो उनकी आकृति के आधार पर अभिलेख कितने प्रकार के हो जाएंगे? तीन प्रकार के। एक हो गए शिलालेख, दूसरे स्तंभ लेख और तीसरे गुहालेख। शिलालेख क्या है? जैसे कोई पत्थर है उस पर लिखा गया लेख शिलालेख कहलाएगा। स्तंभ लेख क्या है? जैसे किसी खंबे पर लिखे गए लेख क्या कहलाएंगे? स्तंभ लेख। स्तंभ लेख उन स्थानों पर जो है लिखवाए गए थे जहाँ पर पत्थर वगैरह नहीं थे, तो खंबे को ले जाने में आसानी होती है, इसलिए स्तंभ लेख लिखवाए गए हैं कुछ जगह पर, कुछ जगह पर शिलालेख जहाँ पत्थर मौजूद थे।
उसके बाद आ जाता है गुहालेख। गुहालेख क्या है? जैसे कि गुफाओं में लिखवाए गए लेख क्या कहलाते हैं? गुहालेख। बराबर तथा नागार्जुनी गुफाएं इसका उदाहरण है। आप लोग प्राचीन भारत की गुफाओं वाला वीडियो देख लीजिएगा, उसमें सारी गुफाएं मैंने बहुत अच्छे से कराई हुई हैं, बराबर और नागार्जुनी गुफाएं। आज हम देखने वाले हैं अशोक के स्तंभ लेख। स्तंभ लेख कितने भागों में विभाजित किए गए हैं? तो Brihad Stambh Lekh और Laghu Stambh Lekh, जैसे कि हमने कल शिलालेख विभाजित किए थे, ठीक है। Brihad Stambh Lekh यानी ऐसे स्तंभ लेख जिन पर समान बातें लिखी हुई हैं, तो वो छह स्थानों से प्राप्त होते हैं। लघु स्तंभ लेख का मतलब है आकार के आधार पर लघु नहीं है, ये क्या है कि अलग-अलग स्तंभ लेख पर अलग-अलग बातें लिखवाई गई हैं, ठीक है। तो Brihad Stambh Lekh छह स्थानों से प्राप्त हुए हैं और इन पर कितने लेख लिखे गए हैं? तो सात पॉइंट्स यानी सात लेख या सात राजाज्ञा या सात स्तंभ लेख जो है लिखे हुए हैं। स्तंभ लेख का यहाँ पर मतलब है कि एक स्तंभ पर लिखे गए लेख, तो सात पॉइंट्स हैं ये। प्रश्न पूछा जाता है कि अशोक के बृहद स्तंभ लेख कितने हैं? तो सात हैं, ठीक है। कितने स्थानों से प्राप्त हुए हैं? तो छह स्थानों से प्राप्त हुए हैं। शिलालेख कल हमने पढ़े थे, तो शिलालेख पर पॉइंट्स कितने लिखे हुए हैं? तेरह पॉइंट्स लिखे हुए हैं। कितने स्थानों से प्राप्त हुए थे शिलालेख? तो बृहद शिलालेख आठ स्थानों से प्राप्त हुए थे। अब आ जाइए Laghu Stambh Lekh पर। Laghu Stambh Lekh कितने स्थानों से प्राप्त हुए हैं? पांच स्थानों से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। ये जो दूसरी फोटो है इसमें आप देख पा रहे हैं कि किसी स्तंभ यानी खंभे पर लिखी गई जो है लिपि यहाँ पर देख पा रहे हैं या कहेंगे लेख देख पा रहे हैं, ठीक है। तो Brihad Stambh Lekh छह स्थानों से प्राप्त हुए हैं, सात पॉइंट्स यानी सात राजाज्ञाएं या फिर सात स्तंभ लेख इन पर लिखे हुए हैं। शिलालेख कल हम पढ़ चुके हैं, तेरह पॉइंट्स थे इन पर और आठ स्थानों से ये प्राप्त हुए थे बृहद शिलालेख। Laghu Stambh Lekh कितने स्थानों से प्राप्त हुए? पांच स्थानों से। अब चलिए इन पहले देखते हैं Brihad Stambh Lekh. Brihad Stambh Lekh छह स्थानों से प्राप्त हुए हैं, यानी छह के छह उनको देखते हैं हम। सबसे पहले सबसे पहले आता है Delhi topra stambh lekh. Delhi topra stambh lekh, इसमें दो स्थान आ गए, एक तो दिल्ली और एक आ गया टोपरा। टोपरा अंबाला जिले में है, हरियाणा राज्य के अंदर। ये पहले वहीं पर लगवाया था अशोक ने, बाद में फिरोज शाह तुगलक इसको दिल्ली लेकर के आया। तो प्रश्न पूछा जाता है कि Delhi topra stambh lekh को टोपरा से दिल्ली कौन लाया? फिरोज शाह तुगलक लेके आया। टोपरा कहाँ पर है? अंबाला, हरियाणा में। वर्तमान में ये स्तंभ लेख कहाँ पर है? दिल्ली में स्थित है। इसकी एक ही खास बात है कि जैसे मैंने अभी आपको बताए थे कि बृहद स्तंभ लेखों पर कितने पॉइंट्स लिखे हुए हैं, सात पॉइंट्स लिखे हुए हैं। तो ये एकमात्र ऐसा स्तंभ लेख है जिसपे सात के सात पॉइंट्स लिखे हुए हैं, बाकियों पर कम लिखे हुए हैं, ठीक है। तो सात पॉइंट्स केवल एकमात्र अभिलेख पर हैं, वो क्या है? Delhi topra stambh lekh. प्रश्न पूछा जाता है, मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट, ठीक है। दूसरा नंबर का क्या है? Delhi Meerut Stambh Lekh. Delhi Meerut Stambh Lekh, इसमें भी दो नाम इसलिए आ रहे हैं क्योंकि ये पहले मेरठ में था, उत्तर प्रदेश मेरठ में, उसके बाद फिरोज शाह तुगलक इसे दिल्ली लेकर के आया। फिरोज शाह तुगलक ही इसे भी दिल्ली लेकर के आया।
लौरिया नंदनगढ़ ये कहाँ पर है? चंपारण बिहार में। और लौरिया अरेराज ये भी चंपारण बिहार में है। तो लौरिया नंदनगढ़ और लौरिया अरेराज चंपारण बिहार में स्थित हैं। अशोक के बृहद स्तंभ लेख हैं। लौरिया अरेराज से प्रश्न पूछे जाते हैं क्योंकि ये जो फोटो आप लोग यहाँ देख रहे हैं ये किसकी है? लौरिया अरेराज की फोटो है ये वाली, ठीक है। तो इस पर आप देख पा रहे हैं ऊपर क्या है, एक शेर बैठा हुआ है और नीचे क्या है, कमल की आकृति है, उल्टे कमल की आकृति बनी हुई है। प्रश्न पूछा जाता है कि शीर्ष पर कमल कृति किस स्तंभ लेख में बनी हुई है? तो लौरिया अरेराज में बनी हुई है। उत्तर दिशा में मुंह किए हुए एक जो शेर बैठा हुआ है वो कहाँ पर है? तो लौरिया अरेराज चंपारण बिहार में स्तंभ लेख है जो अशोक का, उस पर बैठा हुआ है। चार सिंह कहाँ पर है? वो सारनाथ वाले में, ठीक है। तो ये अकेला सिंह कहाँ पर है, यानी शेर उत्तर दिशा में मुंह किए हुए लौरिया अरेराज चंपारण बिहार में, शीर्ष पर कमलकृति इस पर बनी हुई है। आगे आ जाइए, रामपुरवा का स्तंभ लेख ये भी बिहार में है। तो बिहार में तीन हो गए, लौरिया अरेराज, लौरिया नंदनगढ़ और रामपुरवा का स्तंभ लेख। बस इतना याद रखना है इसके बारे में। उसके बाद आता है मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट प्रयाग या फिर कहते हैं इलाहाबाद स्तंभ लेख, या इसी को कह, कहा जाता है Kaushambi Stambh Lekh. Kaushambi Stambh Lekh इसलिए कहा जाता है इसको क्योंकि ये कौशाम्बी से ला करके इलाहाबाद में लगाया गया था। तो प्रयाग, क्योंकि इलाहाबाद का नाम अब बदलकर प्रयाग हो गया है, तो प्रयाग स्तंभ लेख कहें या फिर इलाहाबाद स्तंभ लेख या कौशाम्बी स्तंभ लेख, बात एक ही है। ये अशोक का बृहद स्तंभ लेख है। इसकी खास बात क्या है, कौशाम्बी से इलाहाबाद इसको लेकर के आया गया किसके द्वारा? अकबर के द्वारा। वहां पर फिरोज शाह तुगलक था, यहाँ पर कौन है? अकबर। अकबर के द्वारा इसे कौशाम्बी से इलाहाबाद लाया गया था। इस पर अकबर और बीरबल के अभिलेख भी मिलते हैं, यानी इसी जो स्तंभ लेख पर अकबर के कह दो या फिर कई बार बीरबल, दोनों की बात एक ही है क्योंकि ये अकबर का खास था बीरबल, ठीक है। तो किस पर लिखा हुआ है बस आपको इतना याद रखना है, इलाहाबाद स्तंभ लेख पर। जहांगीर ने भी बाद में इस पर अपना अभिलेख खुदवाया, तो जहांगीर का अभिलेख किस स्तंभ लेख पर मिलता है अशोक के? तो इलाहाबाद स्तंभ लेख या कौशाम्बी स्तंभ लेख पर मिलता है। हमने पहले वीडियो में पढ़ा था कि समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति या समुद्रगुप्त का जो है प्रयाग स्तंभ, इस पर जो प्रशस्ति का मतलब होता है प्रशंसा, किसने लिखी है? हरिषेण ने, ठीक है। हरिषेण ने समुद्रगुप्त की प्रशंसा प्रयाग स्तंभ पर लिखी है, ये प्रश्न पूछा जाता है। तो ये कहाँ पर है? ये भी इलाहाबाद में, यानी इसी खंबे पर समुद्रगुप्त ने भी अपनी जो है बातें लिखवाई थी हरिषेण के द्वारा, या कह दे हरिषेण ने समुद्रगुप्त की प्रशंसा किस खंबे पर लिखी हुई है, किस स्तंभ पर? तो कौशाम्बी स्तंभ या फिर इलाहाबाद स्तंभ। तो मोस्ट इंपोर्टेंट अकबर लेकर के आया था कौशाम्बी से। अकबर और बीरबल के अभिलेख और जहांगीर के अभिलेख किस पर मिलते हैं? तो अशोक के इलाहाबाद स्तंभ लेख या कौशाम्बी स्तंभ लेख पर मिलते हैं। समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति या हरिषेण के द्वारा लिखी गई है ये, और ये भी किस पर मिलती है? इलाहाबाद स्तंभ लेख पर मिलती है। तो ये फोटो जो आप देख पा रहे हैं ये लौरी अरेराज की है। उत्तर दिशा में मुंह किए हुए शेर बैठा है, उल्टी कमल कृति बनी हुई है, राजहंस भी बने हुए हैं इस पर। और ये दूसरी किसकी है? तो ये हो गया आपका प्रयाग स्तंभ लेख। इस पर अशोक, अशोक के स्तंभ लेखों के साथ साथ जहांगीर, अकबर और बीरबल और प्रयाग सॉरी एक मिनट है ना, समुद्रगुप्त के भी अभिलेख इसी पर मिलते हैं। किस पर? जो है प्रयाग स्तंभ कहते हैं या कौशाम्बी स्तंभ पर। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर लीजिए, बहुत मेहनत लगती है। इससे पहले मैंने कई बार वीडियो रिकॉर्ड किया है पर उसमें कुछ मिस्टेक्स हो जाती हैं बोलते बोलते, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, दोबारा से रिवीजन कर लेते हैं। दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख, टोपरा से जो है दिल्ली लेकर के कौन लेकर के आया? फिरोज शाह तुगलक लेकर आया। दिल्ली मेरठ, फिरोज शाह तुगलक मेरठ से दिल्ली लेकर आया। लौरिया नंदनगढ़ चंपारण बिहार में, Laurier areraj चंपारण बिहार में। शीश पर कमल कृति बनी हुई है और उत्तर दिशा में किए हुए मोर है, वो सॉरी सिंह है, इस पर गड़बड़ होने लगती है, बहुत टाइम हो गया, ठीक है। तो शेर बैठा हुआ है इस पर और जो है राजहंस भी इस पर बने हुए हैं, किस पर? Laurier areraj पर। आगे देखते हैं जल्दी से। रामपुरवा का स्तंभ लेख, ये भी बिहार में प्रयाग स्तंभ लेख या कौशाम्बी स्तंभ लेख कहते हैं इसको। कौशाम्बी से जो है इलाहाबाद के किले में अकबर लेकर के आता है। अकबर और बीरबल के अभिलेख भी इसी पर मिलते हैं, जहांगीर का अभिलेख मिलता है इस पर। और समुद्रगुप्त का प्रयाग स्तंभ या प्रशस्ति भी हरिषेण द्वारा जो लिखी गई है वो भी इलाहाबाद स्तंभ लेख पर या कौशाम्बी स्तंभ लेख पर मिलती है। यहाँ पर एक बार और देख लेते हैं, ये रहा जो है दिल्ली टोपरा मेरठ, दिल्ली मेरठ, ये जो त्रिभुज के आकार के ये स्तंभ लेख हैं, ठीक है। इसके बाद ये है कौशाम्बी, ये लौरिया नंदनगढ़ और ये Laurier areraj और ये रहा रामपुरवा। आगे चलते हैं, अब आ जाते हैं लघु स्तंभ लेखों पर। लघु स्तंभ लेख पांच स्थानों से प्राप्त हुए हैं। लघु स्तंभ लेख कितने स्थानों से मिले? स्तंभ लेख कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश में सांची में ही सांची का स्तूप है, उसका निर्माण भी किसने कराया था? सम्राट अशोक ने। दूसरा है सारनाथ स्तंभ, ये कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। तीसरा कौशाम्बी स्तंभ, ये भी उत्तर प्रदेश में। देखिए कौशाम्बी आपने पीछे भी पढ़ा बृहद स्तंभों में भी, और वो बृहद स्तंभ लेख था, ये दूसरा है कौशाम्बी उत्तर प्रदेश में, ये लघु स्तंभ है, ठीक है। तो सारनाथ वाली वीडियो देख लेना, सारनाथ के बारे में सारी चीजें बताई हुई है सारनाथ वाले वीडियो में, ठीक है। तो आगे चलते हैं, कौशाम्बी स्तंभ लेख से प्रश्न जो पूछे जाते हैं, रानी का अभिलेख किसे कहा जाता है? तो कौशाम्बी का जो लघु स्तंभ लेख है उसे रानी का अभिलेख कहते हैं, ठीक है। रानी का अभिलेख क्यों कहते हैं? क्योंकि ये एकमात्र ऐसा स्तंभ लेख है या फिर अभिलेख है अशोक का जिसमें रानी का जिक्र किया गया है, रानी कारुबाकी और पुत्र तीवर का उल्लेख। तो प्रश्न पूछा जाता है कि अशोक के पुत्र का उल्लेख किस स्तंभ लेख में मिलता है? तो कौशाम्बी के स्तंभ लेख में। कारुबा की जो रानी है उसका अभिलेख किस में मिलता है? सॉरी उल्लेख किस में मिलता है? कौशाम्बी स्तंभ लेख में मिलता है। रानी का अभिलेख भी कौशाम्बी स्तंभ लेख को कहा जाता है। तो चलिए आगे चलते हैं। अब सारनाथ स्तंभ के बारे में थोड़ी सी चीज़ें देख लीजिए। सारनाथ का स्तंभ या अशोक स्तंभ, इसको राष्ट्रीय चिन्ह बनाया गया है। जो सारनाथ का स्तंभ है इसमें चार शेर हैं, बीच में क्या है? ये चक्र है, दाईं ओर दमदार घोड़ा है, बाईं ओर इसमें सांड बना हुआ है। सत्यमेव जयते इसके नीचे लिखा है, ये मुंडक उपनिषद से लिया गया है। तो सारनाथ स्तंभ की खास बात क्या है? ये सम्राट अशोक का स्तंभ है और राष्ट्रीय चिन्ह है ये भारत का। चार शेर हैं इसमें जो बने हुए हैं, चक्र बीच में बना हुआ है और दाईं ओर दमदार घोड़ा है। याद करने की ट्रिक, बाईं ओर क्या है? सांड है। और सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? मुंडको उपनिषद से लिया गया है।
ये भी सारनाथ स्तंभ की फोटो है। अब आ जाइए लघु स्तंभों में आगे बढ़ते हैं। अगला चौथे नंबर का क्या है? निगलीवा सागर अभिलेख। और पांचवें नंबर पर आ जाता है Rummindei अभिलेख। निगलीवा सागर और Rummindei अभिलेख, ये दोनों अभिलेख वो महात्मा बुद्ध के जन्म स्थान से संबंधित हैं। इनमें Rummindei से बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं कि अशोक का सबसे छोटा स्तंभ लेख कौन सा है, तो Rummindei अभिलेख है। दूसरा नंबर का भू राजस्व कर कहाँ पर एक बटा आठ कर दिया गया था, तो लुम्बिनी जहाँ पर महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था वहाँ पर जो है Rummindei अभिलेख में लिखा हुआ है कि भू राजस्व को घटा करके एक बटा आठ कर दिया गया था, धार्मिक कर समाप्त कर दिया गया था। अर्थशास्त्र से संबंधित या फिर अर्थ से संबंधित एकमात्र अभिलेख Rummindei अभिलेख, क्योंकि इसमें भू राजस्व कर के बारे में लिखा हुआ है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि ये दोनों अभिलेख कहाँ पर स्थित है? नेपाल की तराई में है, यानी नेपाल में स्थित है, महात्मा बुद्ध के जन्म से संबंधित है। प्रश्न पूछा गया कि महात्मा बुद्ध के ज्ञान वगैरह से संबंधित है या फिर जो है उनके निर्माण से या यात्राओं से, तो किससे संबंधित है? ये जन्म से संबंधित है महात्मा बुद्ध से, निगलीवा सागर और Rummindei अभिलेख। Rummindei की खास बात, सबसे छोटा स्तंभ लेख है ये, भू राजस्व कर के बारे में इस पर लिखा हुआ है, एक बटा आठ कर दिया गया था, धार्मिक कर समाप्त कर दिया गया था। और अर्थ से संबंधित एकमात्र अभिलेख Rummindei अभिलेख कहाँ पर है? नेपाल की तराई में, महात्मा बुद्ध के जन्म से संबंधित है। निगलीवा सागर भी कहाँ पर है? नेपाल की तराई में स्थित है। एक साथ देख लेते हैं लघु स्तंभ लेखों को। सांची का स्तंभ लेख मध्य प्रदेश में, सारनाथ उत्तर प्रदेश में, Kaushambi Stambh Lekh ये भी उत्तर प्रदेश में है। Laghu Stambh Lekh है रानी का अभिलेख, Kaushambi Stambh Lekh को कहा जाता है। रानी कारूबाकी और पुत्र तीवर का उल्लेख इसमें मिलता है। निगलीबा सागर और Rummindei अभिलेख ये नेपाल की तराई में स्थित है, महात्मा बुद्ध के जन्म से संबंधित है। अशोक का सबसे छोटा स्तंभ लेख कर को एक बटा आठ कर दिया गया, धार्मिक कर समाप्त और अर्थशास्त्र से संबंधित एकमात्र अभिलेख। अब आ जाइए, ये अभिलेख पूछा गया है, मैंने अलग से जब प्रश्न कर, देख रहे थे तो उसमें मिला था, भानु या भब्रू अभिलेख या बैराट स्तंभ लेख कहाँ पर है? राजस्थान में। तो भाब्रू, भानु या बैराट स्तंभ लेख कुछ भी कहा जाए कहाँ पर है? ये राजस्थान में है। इसकी खास बात क्या है? अशोक ने इसमें स्वयं को मगध का सम्राट बताया, तो ऐसा अभिलेख जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है तो वो क्या है? भानु या भाब्रू या बैराट स्तंभ लेख। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि इस अभिलेख से पता चलता है कि अशोक बौद्ध धर्म का अनुयायी था, यानी बौद्ध धर्मावलंबी था। ये प्रमाणित कौन करता है? भानु या भाब्रू बैराट स्तंभ लेख। ठीक है, तो बौद्ध धर्म का अनुयायी था, ये किससे पता चलता है? जो है बैराट स्तंभ लेख या इस पर लिखा हुआ है, या भानु स्तंभ लेख कहाँ पर है? राजस्थान में। चलिए अब प्रश्नों को देख लेते हैं। अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? तो प्रथम अंग्रेज था जेम्स प्रिंसेप, यानी जे प्रिंसिपल भैया सब पढ़ देगा।
अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा कौन सी है? तो अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा है प्राकृत। आगे देखिए, केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है, तो मगध का सम्राट किसमें बताया? भाब्रू स्तंभ लेख कहाँ पर है? राजस्थान में। Rummindei जो है भगवान बुद्ध के जन्म से संबंधित है और कर यहाँ पर एक बटा आठ कर दिया गया था, नेपाल की तराई में स्थित है। क्वीन स्तंभ या रानी का स्तंभ किसे कहा जाता है? कौशाम्बी, उत्तर प्रदेश में जो स्तंभ है उसे क्वीन स्तंभ कहा जाता है। मास्की का लघु स्तंभ मैंने कल बताया था, मास्की और गुर्जरा, इसमें अशोक का अशोक नाम मिलता है। अशोक का Rummindei स्तंभ किससे संबंधित है? तो Rummindei बुद्ध के जन्म से, ज्ञान प्राप्ति से, शरीर त्याग से या उपदेश से? तो जन्म से संबंधित है Rummindei. और निगलीबा सागर कहाँ पर है? नेपाल की तराई में। देखिए दो वीडियो हैं अशोक के अभिलेखों से संबंधित, अगर आप इन दोनों को कर लेते हैं तो इससे बाहर प्रश्न नहीं जाएगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो आप उसको लाइक करना ना भूलें, शेयर जरूर करें अपने दोस्तों को, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है और जो है चैनल उतना ग्रो नहीं कर रहा है अभी, ठीक है। और सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जो है ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे जब भी वीडियो आएगी तो आपके पास ज़रूर पहुंचेगी। Thank you for watching.